हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों RPF SI का आज 19 दिसंबर को तीनों शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है। पहली दो शिफ्ट का मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, अगर आपने वो नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से आप जाके देख लीजिएगा। ये थर्ड शिफ्ट का एनालिसिस है, इसमें जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं थर्ड शिफ्ट के वो मुझे जितने भी मिले हैं वो सब कुछ डिस्कस करूँगा इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और इसमें कुछ क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के भी रहेंगे जो मुझे लेट मिले थे। तो अगर आप चाहते हैं डेली आप तीनों शिफ्ट का एनालिसिस लेना तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। और इसकी Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं Topic Study के टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, और मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आएगी और आप वीडियो को लाइक और शेयर तो जरूर करेंगे। तो प्लीज़ एक लाइक मोटिवेशन के लिए ज़रूर करिएगा। यहाँ पे RPF SI के लिए डेली मैं वीडियो अपलोड करूंगा अगर आप मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। तो यहाँ पे एक फर्स्ट शिफ्ट में, सॉरी सेकंड शिफ्ट में मेरे से एक मिस्टेक हो गई थी, उसके लिए सबसे पहले तो माफ़ी मांगता हूँ मैं। और यहाँ पे क्वेश्चन था कि भारत के राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र, तो वो यहाँ पे 35 वर्ष है, मैंने गलती से 25 लिख दी थी, तो उसके लिए इतना इशू मत बनाइए, बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे कमेंट कर दिए, तो उसके लिए सॉरी भाई, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फुल फॉर्म ऑफ आईपीसी पूछी गई थी, तो आईपीसी की जो फुल फॉर्म होती है इंडियन पेनल कोड, इसकी ईयर भी याद रखिएगा 1861, ये भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है total number of high court, यहाँ पे 24 है, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, दूरी का, ये भी आपसे पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट है आपका नरोरा न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ पर है, ये बुलंदशहर यूपी में है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, 28 फरवरी को, ये आपसे पूछा गया था। कैग की नियुक्ति कौन करता है, ये राष्ट्रपति, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अंग्रेजों द्वारा पहली फैक्ट्री कहाँ पे लगाई गई थी, सूरत में, ये आपसे पूछा गया था। और दोस्तों एक चीज़ मैं बार-बार आपको बोल रहा हूँ, क्वेश्चन आपके रिपीट होंगे अगर आप, आप डेली मेरी वीडियो का एनालिसिस देखते हैं और जिस तरीके से मैं आपको बोलता हूँ पढ़ाई करने के लिए उस तरीके से आप पढ़ाई भी कर लेते हैं तो कोई सिलेक्शन नहीं रोक सकता, अभी से भी अगर आप कर लेते हैं, ठीक है। आपका एग्जाम लेट होगा तो बहुत ही प्लस पॉइंट है आपके लिए पेपर एनालिसिस देखना, ठीक है। तो इसको देखिए, ONLINE TEST लगाइए। ONLINE TEST अगर आपको लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप परचेज भी कर सकते हैं RPF SI के लिए, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों के द्वारा फैक्ट्री कहाँ पे लगाई गई थी सबसे पहली, सूरत में। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी, Karl Landsteiner, right answer हो जाएगा, ठीक है। करेंसी ऑफ कोलंबिया यहाँ पे पूछी गई थी, तो राइट आंसर हो जाएगा कोलंबिया पीसो, तो ये इसका करेंसी का नेम हो जाएगा, ठीक है भाई। यहाँ पे नेक्स्ट है एनएससी की फुल फॉर्म पूछी गई थी, एनएससी फुल फॉर्म यहाँ पे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये भी आपसे पूछा गया था, ठीक है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, a century is not enough writer के कौन, आ, मतलब इसके बुक के राइटर कौन है? सौरव गांगुली यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। मॉनेटरी पॉलिसी कौन लागू करता है? तो ये सभी को आपको पता है, आरबीआई हमारा जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये मॉनेटरी पॉलिसी को लागू करता है, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट है, आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल राहुल द्रविड़, राहुल द्रविड़ हुए हैं, तो इसको भी याद रखेगा। किस राज्य में सबसे ज़्यादा लोकसभा कंस्टिट्यूटिंग है, यानी कि आपका सीटें हैं, तो ये आपका यूपी राइट आंसर हो जाएगा। सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र में तो अंडमान निकोबार, यानी कि यूटीज यहाँ पे पूछी जा रही है, यूनियन टेरिटरीज, तो अंडमान निकोबार आपका राइट आंसर हो जाएगा। मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है अभी? प्रकाश जावड़ेकर, ये भी आपसे पूछा गया था। टेन टू की पावर ट्वेंटी फोर कहा जाता है सेप्टिलियन, इसका राइट आंसर हो जाएगा भाई, ठीक है। ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे, ये भी आपका पूछा जा सकता है, नेक्स्ट रिपीट हो सकता है, मतलब मेरा बोलने का ये है। समुद्र से बाहर निकलने वाली जमीन का टुकड़ा प्रायद्वीप कहलाता है, तो ये क्वेश्चन भी आपका पूछा गया था। नेक्स्ट है आपका हिंदू मेला किस राज्य से संबंधित है? ये कलकत्ता आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। रेडियो तरंगों की खोज किसने की, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इंडियन बैंक के सीईओ यहाँ पे पूछे गए हैं, तो सीईओ से भी आपके क्वेश्चन बन रहे हैं, तो पद्माजा चंदूरा राइट आंसर हो जाएगा। मौलिक कर्तव्यों में संशोधन, ये फोर्टी टू अमेंडमेंट हुआ था 1976 में, तो याद रखिएगा इसको भी, ये क्वेश्चन भी रिपीट हो सकता है। थेम्स नदी पर कई बार क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी, और ये लंदन में है, ठीक है। कहाँ पर है ये पूछा जाता है सीधा सीधा क्वेश्चन, तो ये लंदन में है, ये भी पूछा गया था। डिस्टेंस सन टू अर्थ, तो सन से अर्थ के बीच में डिस्टेंस कितनी है? One forty nine point six million kilometre, तो ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी देखिए आपका रिपीट हो सकता है। अभी मैं आपको लिख के दे सकता हूँ ये गारंटी के साथ में कि आगे आने वाली शिफ्ट में आपके क्वेश्चन रिपीट होंगे, और क्वेश्चन रिपीट अगर ना भी हुए तो आपके जितने टॉपिक हैं ये जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वहीं से ही आपके नेक्स्ट क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो आप इनसे अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पे अगर मैं मैथ की बात करूँ तो मतलब पूरे दिन का तीनों शिफ्ट का ओवरऑल वही कॉन्सेप्ट रहा है, वही आपका पैटर्न रहा है, ठीक है। तो और ये भी चीज़ देखी गई है यहाँ पे कि बिल्कुल जो क्वेश्चन मतलब फर्स्ट शिफ्ट में थे डिजिट चेंज करके सेकंड शिफ्ट में दे दिए गए हैं, तो इतना भी मतलब देखा गया है कुछ क्वेश्चन में। और यहाँ पे मैंने फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन का पूछा था बच्चों से, वही सेम सेम सा मिला था, मतलब सिंप्लीफिकेशन और ये आपका सेम था। तो वैसे ही आप इनको देख लीजिएगा, पीडीएफ मैं टेलीग्राम में अपलोड कर दूंगा, वहाँ से देख लीजिएगा किस किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। डायरेक्ट अब चलते हैं क्वेश्चन पे। यहाँ पे क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो सबसे पहला क्वेश्चन है, एक वस्तु पर 10% का कमीशन दिया तो 20% लाभ होता है, यदि कमीशन बढ़ाकर 20% कर दिया जाए तो लाभ प्रतिशत बताइए। देखिए सबसे पहले यहाँ पे मूल्य मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़।
ठीक है। कमीशन के बाद का कितना, क्योंकि 10% का अगर मैं 100 रुपये पे एक वस्तु का मैंने प्राइस माना हंड्रेड रुपीज़, उस पर दस परसेंट का कमीशन मैं देता हूँ तो इसके प्राइस कितने हो गए, 90 बन गए हैं, ठीक है। तो 90 बनने के बाद में यहाँ पे बोला गया है, बोला गया है कि 10% का कमीशन दिया तो 20% लाभ होता है। यदि कमीशन बढ़ाकर 20% कर दी जाए तो अब लाभ प्रतिशत बताइए। तो यहाँ पे 20% लाभ कमा, कमाता है जब वो 10% का कमीशन देता है। इसका मतलब अब 90 में 20% कम, मतलब प्रॉफिट इंक्लूड होगा, तो इसमें से मैं 100% की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो 90 डिवाइड बाई 120 और इंटू करेंगे 100 से, तो इसमें 100% की वैल्यू 75 है, यानी कि ये इतने रुपए की, इतने की होगी, इसमें 20% अगर मैं प्रॉफिट हटा दूँ तो ये वस्तु। अब मैं इसको बेचता हूँ आफ्टर 20% मतलब कमीशन के, तो इसमें जब मैं हंड्रेड रुपी पे 20% का कमीशन दूंगा तो ये वस्तु कितने की रह जाएगी, 80 की। अब 80 की ये वस्तु रह गई, इसका मतलब ये कितने का इंक्रीमेंट है, इतने की वस्तु को मैं इतने में अगर सेल करता हूँ तो कितने का, 5 इंक्रीमेंट है, इसका मतलब मुझे 5% का ही प्रॉफिट होगा। और ये किस पे होगा, ये इस वाली अमाउंट पे होगा। तो five upon seventy five into hundred करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स टू की power six complete two upon three percent ये आपका प्रॉफिट बन जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल था ये, आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन यहाँ पे था कि प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि मूलधन आपका दे रखा था सिक्स थाउजेंड, are they रखा था, रेट दे रखा था ट्वेल्व परसेंट और टाइम दे रखा था आपका टू ईयर का। सी आई आपसे पूछा गया था, कंपाउंड इंटरेस्ट का आपसे पूछा गया था। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिक्स थाउजेंड को ट्वेल्व परसेंट निकाल लेना है सबसे पहले, यही स्टेप रहेगा। और ये देखिए आप इतनी चीज़ सिंपल इंटरेस्ट में भी कर लेते हैं, साधारण ब्याज में भी आप इतना काम कर लेते हैं। तो कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट में आपका यही कॉन्सेप्ट रहता है कि फर्स्ट ईयर में दोनों के दोनों सेम रहते हैं। तो सिक्स थाउजेंड का आपने ट्वेल्व परसेंट कैलकुलेट किया, कितना है सेवन ट्वेंटी, सात सौ बीस आ गया। अब सात सौ बीस आपका फर्स्ट ईयर में भी है, सेकेंड ईयर में भी रहेगा, बट इस कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब होता है आपका ब्याज पे ब्याज। तो इसका मतलब यहाँ सेवन ट्वेंटी पे भी मुझे ट्वेल्व परसेंट कैलकुलेट करना है, जो कि आ जाएगा आपका seven twenty into twelve upon hundred करेंगे तो जीरो से जीरो कट जाएगी। सेवन ट्वेंटी के मल्टीप्लाई ट्वेल्व में करेंगे और डिवाइड कर देंगे टेन से तो एट्टी सिक्स पॉइंट फोर आ जाएगा। हमसे पूछा गया है कि टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट कितना रहेगा, तो ये सब कुछ प्लस कर लीजिए, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह सौ छब्बीस पॉइंट चार, यही आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सिंपल इंटरेस्ट से भी। तो सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में कंफ्यूज मत होइएगा, बिल्कुल सिंपली आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने सारी चीज़ें कवर करा रखी है। और खुशी की बात यह है कि बहुत सारे बच्चों के यहाँ पे जब क्वेश्चन भेजते हैं तो ये भी बोलते हैं कि सर जो आपने कराए थे उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस मिले हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। आप भी अगर वो सारी वीडियोज़ देख लें तो आपका बहुत ज़्यादा मतलब प्लस पॉइंट हो जाएगा, अगर आपकी प्रिपरेशन अभी अच्छी नहीं है तो, ठीक है। क्योंकि मैंने क्रैश कोर्स भी बनाया है, हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज़ भी बनाई है और ट्वेंटी डे का भी क्रैश कोर्स बनाया है। अगर आप इनमें से कोई भी देख लेते हैं एक सीरीज़ से लगा के, तो ये इसमें मुश्किल से पंद्रह बीस वीडियो होगी, तो बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी आपके लिए।
नेक्स्ट आपका एक क्वेश्चन था कि एक व्यक्ति 60 किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी 6 घंटे में तय करता है, यदि उसकी चाल तीन गुना कम कर दी जाए तो 45 किलोमीटर दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा। तो देखिए चाल अगर सबसे पहले मैं निकालूं, यहाँ पे 60 किलोमीटर की दूरी छः घंटे में करता है तो 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल आ गई। अब यहाँ पे बोला जा रहा है उसकी चाल तीन गुना कम कर दी जाती है, तो तीन गुना कम करने का मतलब है तो आपको 10 को तीन से भाग कर देना, तो ये कितना हो जाएगा, टेन की पावर सॉरी टेन को डिवाइड कर देंगे ten upon three kilometre per hour, ये उसकी चाल बन जाएगी। अब ये इस चाल से मेरे को कंप्लीट करने हैं 45 किलोमीटर, किस चाल से करने हैं, इस चाल से, तो सीधा सीधा 45 को डिवाइड कर दीजिए ना टेन अपॉन थ्री से, तो इसको आप डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया, थ्री ऊपर चला जाएगा, तो forty five into three upon ten करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टीन पॉइंट फाइव आवर्स, यानी कि इतने घंटे में जाके ये 45 किलोमीटर कवर होंगे। तो यही आपका सीधा सीधा आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो आई थिंक कोई आपको डाउट नहीं होगा, समझ में सब कुछ आ रहा होगा। अगर कोई भी पॉइंट में, आ, कोई भी क्वेश्चन में पॉइंट या डाउट रहता है आपका, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, और आप मुझे यहाँ पे किसी भी सोशल मीडिया हैंडल पे भी फॉलो करके पूछ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे नेक्स्ट है आपका, यदि एक पंखे को छः सौ रुपये में बेचने पर टेन परसेंट हानि होती है, तद अनुसार उसे कितने मूल्य पर बेचना चाहिए ताकि उस पर 20 परसेंट लाभ हो सके। तो सीधा सीधा यहाँ पे भी आपको क्या करना है, छः सौ रुपये में दस परसेंट की अगर हानि होती है, यानी कि छः सौ रुपये की जो वस्तु है वो नब्बे परसेंट के इक्वल है, सबसे पहले तो उसको हंड्रेड परसेंट की बना लेंगे, तो इंटू कर लेंगे हंड्रेड से, तो छः सौ छियासठ पॉइंट सिक्सटी सेवन ये आपका, यानी कि six hundred sixty six point sixty seven ये आपका हो जाएगा हंड्रेड परसेंट की वैल्यू। अब ये आपको करनी है बीस परसेंट लाभ में, तो इसको क्या करेंगे, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे वन ट्वेंटी से, तो सीधा सीधा आपका एट हंड्रेड राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आठ सौ रुपये में अगर बेचा जाए तो बीस परसेंट का लाभ होगा। आशा करता हूँ कि समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आपका देखिए यहाँ पे मैं लेके आया हूँ आपका ये डीआई वाला क्वेश्चन, क्योंकि डीआई वाले क्वेश्चन भी आपके बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और मैं धीरे-धीरे ऐसा कुछ करने को सोच रहा हूँ। अगर आपको पसंद आए तो बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको डीआई, सिटिंग अरेंजमेंट और जो पजल वाले और ये इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो आपको सेपरेट सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करा दूं ताकि आपका कुछ हेल्प हो जाए, क्योंकि ये चैप्टर ज़्यादा एक्सपेक्टेड नहीं थे कि आरपीएफ में पूछे जाएंगे, बट इनसे बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ये पहले कभी नहीं पूछे जाते थे बट अभी बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। ठीक है, कभी कभार एक दो क्वेश्चन मिल गया बहुत ही ईजी लेवल का, बट आज एक चीज़ में हद हो गई कि सिटिंग अरेंजमेंट रीजनिंग जो आपका पूछा जा रहा है वो कोई कोई क्वेश्चन बैंक लेवल की रीजनिंग पूछी जा रही है। तो इस तरीके की ये मतलब एक चौंकाने वाली चीज़ है कि आरपीएफ में इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने भी कवर कराया, आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा था। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपका, इसमें डाटा दिया जा रहा है 1993, 1994, 1995 में। क्वेश्चन पढ़ के देख लेते हैं क्वेश्चन किस प्रकार है। यहाँ पे दे रखा है तो इस प्रकार है कुछ ये आपका चोकोबार की खपत, यानी कि चोकोबार का डाटा दे रखा है। चोकोबार की खपत के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पिछले वर्ष ए वाला ऑप्शन है इसमें, पिछले वर्ष से चोकोबार की खपत में प्रत्येक परिवर्तन प्रत्येक वर्ष समान है। तो ऐसा तो नहीं दिख रहा है आपको, समान तो नहीं है परिवर्तन, कभी इंक्रीज हो रहा है कभी डिक्रीज हो रहा है, तो ये भी ये तो गलत हो जाएगा। दूसरे वाला है चोकोबार की खपत में गिरावट की दर निरंतर बढ़ रही है, तो यहाँ पे गिरावट की दर भी नहीं बढ़ रही है, ये भी पहले गिरा तो फिर इंक्रीज हो गया, फिर गिरा फिर इंक्रीज हो गया, तो ये भी सही नहीं है। नेक्स्ट आपका है चोकोबार की खपत में सर्वाधिक वृद्धि, खपत में सर्वाधिक गिरावट की अनुगामी है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर मैं डी ऑप्शन को पढ़ूँ तो खपत में एकांतिम वर्ष, वर्ष में गिरावट और वृद्धि हुई है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं दूसरे वाले क्वेश्चन को। चोकोबार की खपत में सर्वाधिक प्रतिशत गिरावट के बराबर है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं देखना, देखिए आप समझ रहे हैं ना डीआई का कैसे क्वेश्चन होता है। एक आपको ये डाटा दे दिया जाएगा, डाटा किसी भी मैटर में हो सकता है और उस डाटा के बेस पे आपको ये कुछ इस तरीके के क्वेश्चन दे दिए जाएंगे, वो आपको करने होते हैं, तो घबराना नहीं होता है, बहुत ही सिंपल होते हैं। जैसे इसमें पूछा चोकोबार की खपत में सर्वाधिक प्रतिशत गिरावट के बराबर है, यानी कि सबसे ज़्यादा प्रतिशत किस वर्ष में गिरावट हुई है ये आपको बताना है। तो 1996 में सबसे ज़्यादा गिरावट हुई है इस वर्ष के कंपेरिजन में, तो आपको बताना है कि कितनी गिरावट हुई है। तो यहाँ पे देखिए तो कितनी गिरावट हो जाएगी, अगर मैं इसकी बात करूँ तो डिफरेंस कितना है 36 का, तो thirty six upon one twenty eight और इंटू कर दीजिए 100 से, तो इसको मैं सोल्व करूँगा तो कितना आ जाएगा, ये 28 परसेंट आपका समथिंग आ जाएगा। तो देख लीजिए 28% के बराबर कोई है क्या ऑप्शन, तो यहाँ पे वन जो ऑप्शन ए है, ए ऑप्शन है वही आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि 28 के नियर बाई यही है, तो 28.1 is the right answer. तो इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे जो कि बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे। नेक्स्ट आपका, यदि पहले पाँच वर्षों के लिए चोकोबार की खपत का 30% विवाह समारोह में हुई थी, तो ज्ञात कीजिए कि विवाह समारोह में चोकोबार के कितने डिब्बे की आपूर्ति की गई जब प्रत्येक डिब्बे में 100 बार हो। तो आपको क्या करना है, पहले पाँच का प्लस करना है, उनका 30% निकाल लेना है, दो, दो चार और एक पाँच, इन सभी को प्लस करिए, ठीक है, इन सभी को प्लस करिए। हर एक डब्बे में बोला है कि यहाँ पे 120 बार है, 1000 से मल्टीप्लाई इसलिए की है क्योंकि यहाँ पे दिया गया है देश भर में चोकोबार की खपत ट्रिपल जीरो बराबर है, यानी कि जो डाटा दिया गया है ये दिया गया है 124, तो ये 124 नहीं है, एक लाख चौबीस हज़ार है। तो इस तरीके का डाटा है, तो इसलिए वो मैंने हज़ार से मल्टीप्लाई किया है। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसको प्लस करेंगे, 120 से डिवाइड करेंगे और 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चार हज़ार नौ सौ छियासठ आपका ये आएगा। अब इसमें हमने इसमें क्वेश्चन में बोला कि 30% जो खपत हुई है वो आपकी शादियों में हुई है, और वही आपसे पूछा कि कितने कि, कितने खपत हुई है, तो इसका 30% निकाल लीजिए, तो 1490 जो आया है ये राइट आंसर हो जाएगा।
देखिए 1490 आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर। तो देखिए बिल्कुल भी आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है तो मैं इसका सेपरेट अलग से एक पार्ट बनाऊंगा S I sorry D I वाले चैप्टर का, और अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अभी यहाँ पे थोड़ा सा रिवीजन आपका हुआ होगा, थोड़ा बहुत कुछ पता चला होगा, तो आपको यही हेल्प कर जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों मैथ के लिए इतना ही था, अब रीजनिंग के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। बाकी यार एक चीज़ मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पे बिल्कुल भी क्वेश्चन नहीं भेजते हैं, बस ये तो बता देंगे कि ये क्वेश्चन आया था या नहीं आया था, बट क्वेश्चन भेजते नहीं हैं। तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे जाके क्वेश्चन आप बता सकते हैं, ठीक है। किसी दूसरे की हेल्प करिए तभी आपकी कोई और करेगा। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन के जो बताए गए हैं कॉल पे बच्चों ने बताए हैं, कुछ टेलीग्राम पे यहाँ पे पता चले हैं, तो वही कलेक्ट करके यहाँ पे जितना भी टाइम, देखिए लेट वीडियो आई है बट क्वेश्चन कलेक्ट करने में टाइम भी लगता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए स्लोगिज्म के एक से दो क्वेश्चन वही देखने को मिल रहे हैं, तो ये तो आप पीडीएफ में ही देख लेंगे, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। ये क्वेश्चंस मैं आप सुबह से दो शिफ्ट में बता चुका हूँ, तो वही पैटर्न है आपका। अब कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है K D W M G T O J Q, इस तरीके का एक क्वेश्चन था। तो दोस्तों इस वाले क्वेश्चन में क्या चल रहा है आपका, plus two plus two plus two, जैसे के से एम प्लस टू, एम से plus two O plus two O से आपका ये क्या हो जाएगा क्यू, तो यहाँ पे क्यू हो गया। यहाँ पे प्लस थ्री चल रहा है, plus three G plus three G करेंगे तो जे प्लस जे थ्री करेंगे तो आपका एन, तो क्यू एन, फिर यहाँ पे माइनस थ्री हो रहा है तो माइनस थ्री माइनस थ्री तो यहाँ पे आ जाएगा एम, तो Q N M is the right answer. तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा हो जाएगा क्यू एन एम, तो क्यू एन एम यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पे एक क्वेश्चन था N O A P Q B R S C, तो इसको भी देख लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन आपका देखिए कुछ इस तरीके से है, plus two plus two plus one plus two plus two plus one. तो यहाँ पे ये वाला जो पैटर्न है एन ओ ए का, तो इसमें दोनों दो में तो चल रहा है मतलब प्लस टू, इसमें एन में प्लस टू किया पी, इसमें प्लस टू किया क्यू, और फिर नेक्स्ट में प्लस वन कर दिया है। फिर यहाँ पे पी ओ बी में आपका रिलेशन चल रहा है प्लस टू का आर, प्लस टू करेंगे एस, फिर प्लस वन कर देंगे तो सी। इसी तरीके से आपको आर एस सी में करना है प्लस टू प्लस टू और प्लस वन। आर में प्लस टू किया तो टी, आर एस में प्लस टू किया तो यू, और सी में प्लस टू किया तो डी। तो इस तरीके से टी यू डी आपका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है भाई, टी यू डी। तो देखिए बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन थे इस तरीके के। नेक्स्ट चलते हैं। देखिए एक ये जो फिगर कंप्लीटेशन टेस्ट आपके होते हैं, यानी कि फिगर को जो कंप्लीट करने वाली सीरीज होती है, वो भी आपके एग्जाम में पूछी जा रही है, और दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन भी देखने को मिल रहे हैं। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ आधार बना के, मतलब कि इस तरीके का क्वेश्चन अगर आता है तो कैसे करना है। देखिए ये कुछ सीरीज चल रही है, एक त्रिभुज है, उसके अंदर एक सर्किल है, और उसके अंदर फिर एक एरो का ये साइन है। तो यहाँ पे इसमें नेक्स्ट से ये चला गया, फिर नेक्स्ट ये चला गया, नेक्स्ट क्या आएगा। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ इस वाली और इस वाली फिगर की तो दोनों सेम है। अगर ये दोनों सेम है तो नेक्स्ट वाली ये दोनों सेम होगी। तो अगर मैं इस फिगर को देखूँ तो सेम कौन सी बनेगी, इनमें से देख लीजिए कौन सा होगा ऑप्शन।
तो यहाँ पे देखिए इसमें नीचे को साइन है, इसमें ये वाला जो ये भी नीचे को साइन है, बट इसमें ऊपर को है, तो इसलिए ये हट जाएगा, ये दोनों तो कट ही जाएंगे, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है ये मिरर इमेज का। मिरर रखा है कहाँ, एम एन पे, यानी कि इस साइड मिरर रखा है। अगर इस साइड मिरर रखा है और ये वाली फिगर आपको मिरर में बनानी है तो करना क्या है भाई, बिल्कुल सिंपल है ना। ये वाली अगर मैं मिरर यहाँ पे रख दूँ और इस साइड में मुझे बनानी पड़े तो आप ये देखिए कौन सा पोर्शन मिरर के पास है, ये वाला पोर्शन मिरर के पास है। अब आप इन चारों फिगर में एक चीज़ देखिए, आप ये देखिए कि यहाँ पे अगर मैं इस मिरर को रखता हूँ तो ये इस साइड बनेगी फिगर इस साइड, तो अगर मैं यहाँ पे मिरर रखता हूँ क्या ये वाला पोर्शन ये यहाँ पे है, नहीं है, तो हटा दीजिए। फिर मैंने मिरर को यहाँ पे रख के देखा, इस मिरर को यहाँ पे रख के देखा, ये वाला पोर्शन यहाँ पे है, नहीं है, तो इसको भी हटा दीजिए। फिर ऑप्शन सी पे आया, मैंने मिरर को यहाँ पे रख के देखा, क्या ये वाला पोर्शन यहाँ पे है, यहाँ पे भी नहीं, इसको भी हटा दीजिए। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, बिना देखे लगा दीजिए, क्योंकि ये जब तीनों गलत हो चुके हैं तो चौथा आपका राइट आंसर बन ही जाएगा। अगर मैं इस मिरर को यहाँ पे रखता हूँ, ये वाला पोर्शन ये यहाँ पे है तो यहाँ पे है तो राइट कर दीजिए। तो इस तरीके से अगर आप आकृति वाले क्वेश्चन करेंगे, ये इमेज वाले, मिरर इमेज वाले, तो बहुत ही आसानी से इजीली कर लेंगे, ठीक है। और ये पीडीएफ अभी मैं अपलोड कर दूंगा टेलीग्राम पे, वहाँ से डाउनलोड करिए। जितने भी सीरियस एस्पिरेंट्स हैं RPF SI के लिए और अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे थे, Topic Study से जुड़े हुए थे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने हर एक ग्रुप में, अपने जितने भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप है हर जगह पे। और जो भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कोई भी गलती हुई हो किसी भी क्वेश्चन में तो आप काइंडली मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा, मैं उसको करेक्ट करके नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। अभी बहुत ही जल्दबाजी में वीडियो बनाई जा रही है, इसलिए थोड़ा बहुत इसमें करेक्शन की ज़रूरत भी हो सकती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो को देखने बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।